अब तक अल्पसंख्यकों की कोई भागीदारी नहीं रही है, यानी कि मुस्लिम जो बिजनेस कम्युनिटी है या ट्राइबल बिजनेस कम्युनिटी है, इसके बारे में आज तक किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया। नमस्कार। कल इसी स्थल पर यानी बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम परिसर में federation of Jharkhand chamber of commerce and industries की नई कार्यकारिणी के लिए चुनाव होगा। सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक मतदान का कार्यक्रम निर्धारित है। उसके बाद छः बजे के बाद से लेके दस बजे तक मतों की गिनती होगी। यह पहला अवसर है जब चैम्बर के अपने भवन में मतदान न देकर बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में मतदान का पूरा कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। और हम लोग आज यहाँ पे हैं, लोकतंत्र की टीम यहाँ पे है। हम लोगों ने देखा कि कैसे मतदान स्थल से लेकर खाना बनाने तक की सिस्टम यहाँ पे अभी से चालू हो गई है। और इस चैम्बर चुनाव के बारे में हम इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि यह व्यापारियों की सबसे बड़ी संस्था मानी जाती है और हर एक साल इसका चुनाव होता है। 21 सदस्यीय कार्यकारिणी के चुनाव में इस बार उनचालीस उम्मीदवार मैदान में हैं और टीम किशोर यानी किशोर मंत्री की जो टीम है वह दोबारा सत्ता में काबिज होना चाहती है। पिछले बार किशोर मंत्री किस तरह से अध्यक्ष बने यह सभी व्यापारियों को मालूम है और कैसे उन्होंने जोड़ तोड़ कर अध्यक्ष पद हथियाया और अध्यक्ष बने और एक साल का कार्यकाल समाप्त किया। फिर वह दोबारा एक साल के लिए अध्यक्ष बनना चाहते हैं, यानी कि उनकी टीम में जो लोग थे, महासचिव अभिषेक रमादीन और अन्य जो भी हैं, वो फिर दोबारा सत्ता में आना चाहते हैं, व्यापारियों का भला करना चाहते हैं। अब जो सैंतीस सौ वोटर हैं उन्हें यह तय करना होगा कि वो किसे चुने, लेकिन अनधिकृत रूप से यह बताया जा रहा है कि टीम किशोर के जो 21 मेंबर हैं या उम्मीदवार हैं उनकी जीत लगभग तय मानी जा रही है। छह निर्दलियों ने एक अपना गुट बनाया है जिसमें अनीस बुधिया, नवजोत अलंग समेत छह लोग हैं। इन लोगों का दावा है कि इनकी टीम में से भी कुछ सदस्य जरूर जीतेंगे, यानी कि कार्यकारिणी की पूरी टीम एक बार फिर रिपीट होने जा रही है। हम यह बताएं कि चैम्बर में अब तक अल्पसंख्यकों की कोई भागीदारी नहीं रही है, यानी कि मुस्लिम जो बिजनेस कम्युनिटी है या ट्राइबल बिजनेस कम्युनिटी है, इसके बारे में आज तक किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया।
यह सवाल उत्पन्न होना ज़रूरी है क्योंकि जो रांची या Jharkhand की कहें तो सबसे बड़ी व्यापारिक संस्था है, उसमें ट्राइबल और अल्पसंख्यकों की भागीदारी नहीं होना यह बहुत चिंता का विषय है। ट्राइबल जो एंटरप्रेन्योर हैं या उद्यमी हैं वो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री ने आदिवासी दिवस पर बिरसा मुंडा पुराना जो जेल था वहाँ पे एक भव्य कार्यक्रम आयोजित किया था, जिसमें ट्राइबल एंटरप्रेन्योर काफ़ी संख्या में आए थे और उन्होंने अपनी भागीदारी सुनिश्चित की थी। लेकिन federation of Jharkhand chamber of commerce and industries में ट्राइबल कम्युनिटी का कोई पार्टिसिपेशन नहीं है, मुस्लिम माइनॉरिटी का कोई पार्टिसिपेशन नहीं है। हर साल हम देखें तो दो कम्युनिटी, मारवाड़ी और पंजाबी जो कम्युनिटी है, इसके वोटरों के वोट से ही चैम्बर के नए अध्यक्ष और कार्यकारिणी के सदस्य चुन लिए जाते हैं। यानी कि अपर बाजार के जितने बिजनेसमैन हैं उनके वोट से ही पूरा कार्यकारिणी बन जाता है। तो अभी से ही जो डिफरेंट ग्रुप है वो अपने मतों को पाने के लिए अपनी लॉबिंग कर रहे हैं और यह माना जा रहा है कि इस बार टीम किशोर फिर दोबारा सत्ता सीन हो जाएगी। पिछले बार जो उन्होंने तिकड़म लगाया था और अध्यक्ष बने थे किशोर मंत्री, वो दोबारा फिर सत्ता में आ जाएंगे। तो कई सदस्य जो हैं, पुराने सदस्य ने यह कहा कि क्यों नहीं चैम्बर के कार्यकाल जो है, अध्यक्ष का कार्यकाल दो साल कर दिया जाए, तीन साल कर दिया जाए, इसके लिए एक एजीएम में प्रस्ताव पारित किया जाए। लेकिन ये नहीं करके एक नई परिपाटी शुरू हो रही है कि अध्यक्ष दो साल के लिए बनाया जाए। किशोर मंत्री दोबारा अध्यक्ष के रेस में बने हुए हैं। अब सभी सैंतीस सौ मतदाताओं को यह ध्यान देना होगा कि वह किसे चैम्बर में लाएं जिससे व्यापारियों का फायदा हो, व्यापारिक हित साधे जाएं। कहने को पूर्व अध्यक्ष ललित केडिया और पूर्व अध्यक्ष पवन शर्मा चुनाव समिति के दो मेंबर हैं, वही चुनाव संपन्न कराएंगे और देर रात तक कल चुनाव के परिणाम आ जाएंगे। मैं Loktantra19 के लिए के लिए दीपक अपने सहयोगी मिथिलेश के साथ।